आज मैं आपको इस वीडियो में पानी पीने के सही तरीके बताने वाला हूँ अगर आप मेरे चैनल पर ने हैं तो प्रीज सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे ताकि आने वाले नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहा है कोई कहता है खाली पेट पानी पीना चाहिए कोई कहता है खाली पेट पानी नहीं पीना चाहिए कोई कहता है खानी के बाद पानी पीना चाहिए कोई कहता है खाने से पहले तो अगर आपके मन में पानी पीने जैसी सिंपल चीज़ को लेकर भी कई सवाल है तो यहां आपके सभी सवालों के जवाब पानी कप पिना चाहिए? कैसे पानी पिना चाहिए? कितनी मातरा में पानी पिना चाहिए? सभी जवाब अगर हम कहें कि आपको पानी पीने का सही तरीका नहीं पता पानी पीने से सरीर में कई तरह की बीमारिया हो सकती है। और हम सबी इस आधरन से बात पर ध्यान नहीं देते हैं। तो आज जाने, पानी पीने का सही तरीका क्या है? ताकि आप कभी पीवार ना पड़े। पानी पीने से सरीर का मेटाबालिजम सही रहता है। कहते हैं हर दिन कम से कम दस से आठ ग्लास पानी जरूर पीना चाहिए। प्रयाग मातरा में पानी पीने से सरीर का मेटाबलिजम अच्छा रहता है जिसे आपका पाचान सही तरीके से होता है। ये बद हो सकता है। पाचन में दिकत हो सकती है। डाइबिटीस, प्लेड प्रेसर, सिलडर, भारीपन, किडणी प्रॉब्लम और सुष्ती जैसे समस्या भी हो सकती है। हर किसी के सरीर के हिसाब से पानी जरूरत अलग अलग होती है। लेकिन पानी पीने का सही तरीका जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप फिमाल ना पर सके सुबह उठने के बाद दो गिलाज पानी पीना चाहिए आरलेट के मताबरिक सुबह खाली पेट पानी पीना काफी फाइदेमन होता है ऐसा करने से बॉड़ी से टॉक्सिस बाहर मिकल जाते हैं और सरीक के सफाई अच्छी तरह से हो जाती है साथ ये सुबह खाली पेट पानी पीने से कब्ज में भी रहत मिलता है इसके अलावा खाना खाने के करीब 30 मिनट पहले पानी पीना चाहिए इससे खाना आसानी से पज़ जाता है खाना खाने के साथ खाना खाने के तुरंग बाप पानी नहीं पीना चाहिए खाना खाने के आदे घंटे बाप पानी पीना चाहिए शेहत के लिए बहुत ही फादेमन होता है इस समय पानी पीना फादेमन होता है नहाने से आदा घंटे पहले पानी पीने से blood pressure की समश्य नहीं होती और सोने से पहले पानी पीने से heart attack का खत्रा कम होता है घर से बहार निकलता वक्त पानी पीटर निकले साथ ही exercise या work out करने के बाद भी पानी जरूर पिए ताकि पानी के पोसक तर तो सरी के पर्याप मत्रा में नहीं मिल पाता गट गट करके नहीं सिपशिप करके पीए पानी साथ ही साथ पानी को एक बार गट गट करके पीने की वज़ाए सिपशिप करके धीरे धीरे पीना चाहिए इसका कारण यह है कि जब हम पानी पीते हैं तो हमारी लाग भी पानी में मिलकर अंदर जाती है पानी को धीरे धीरे पीने से पाचन दक्र को मदद मिलती है कैसा पानी पीएं? आरवेड की मारे तो जो आप पानी पी रहे हैं उसका तापमान खरीर के तापमान से ठंडा नहीं होना चालिए गर्ब में बहुत से लोग घर पहुंचते फ्रीज का ठंडा पानी पी लेते हैं जो सरीर को नुक्सान पहुचाता है बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीने से सरीर में कई तरह के रिखते Twenty 005 नहीं ही पीएं